Welcome to RJ Vastu. आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Vat Savitri Purnima के बारे में। वट सावित्री का व्रत महिलाएं अपने पति के अच्छे स्वास्थ्य के लिए और लंबी उम्र के लिए रखती है। ऐसा कहा जाता है कि इस व्रत को करने से पति पर आए हुए सारे कष्ट दूर होते हैं। इस व्रत को करने से दाम्पत्य जीवन में आ रही समस्याओं से मुक्ति मिलती है और दाम्पत्य जीवन खुशहाल होता है। Vat Savitri Purnima का व्रत हर साल ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा तिथि को किया जाता है। ये व्रत महाराष्ट्र, गुजरात, दक्षिण भारत में रखा जाता है। उत्तर भारत में ये व्रत 15 दिन पहले यानी अमावस्या के दिन रखा जाता है। इस साल 2023 में Vat Savitri Purnima का व्रत 3 जून को यानी शनिवार को रखा जा रहा है। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि 3 जून शनिवार को सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट से शुरू होगी और अगले दिन रविवार 4 जून सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। Vat Savitri Purnima का शुभ मुहूर्त 3 जून सुबह सात बजकर सात मिनट से सुबह आठ बजकर उनसठ मिनट तक है। इसके बाद पूजा का मुहूर्त बारह बजकर उन्नीस मिनट से शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट तक है। इसमें भी लाभ उन्नति मुहूर्त टू थ्री पी एम से लेकर थ्री फोर्टी सेवन पी एम तक है और अमृत सर्वोत्तम मुहूर्त थ्री फोर्टी सेवन पी एम से फाइव थर्टी वन पी एम तक है। Vat purnima के दिन वटवृक्ष या बरगद के पेड़ की पूजा की जाती है। ऐसा कहा जाता है इस दिन वटवृक्ष की पूजा करने से हमें ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों के आशीर्वाद प्राप्त होते हैं। Vat purnima के दिन वटवृक्ष को जल और कच्चा दूध जरूर चढ़ाएं। वटवृक्ष की विधिवत पूजा करके सूत के धागे से वटवृक्ष की 5, 7 या 11 बार परिक्रमा करें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay happy and healthy. Thank you.